Hello friends, बहुत बहुत स्वागत है आपका super fast study and experiment पर। दोस्तों, इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं वायर गेज के बारे में, जिसे कि शीट मेटल गेज भी कहा जाता है, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट मैकेनिकल टूल है, मेजरिंग टूल कह सकते हैं आप इसको। इससे पहले हमने वीडियो की है एक सेपरेट वीडियो जिसमें फीलर गेज के बारे में डिस्कस किया है। एक वीडियो में हमने स्क्रू पिच गेज के बारे में डिस्कशन किया है। तो ये वीडियो जो है वायर गेज के ऊपर है। और इसके साथ ही हम ये भी जानेंगे इस वीडियो में कि one gauge is equal to how many M M, यानी कि एक गेज जो होता है वो कितने एम एम के बराबर होता है, या फिर नौ गेज, दस गेज, यानी कि गेज का मतलब कितना एम एम होता है, ये इस वीडियो में हम जानेंगे। तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाली है। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बने रहिएगा वीडियो में अंत तक। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले ये जान लेते हैं कि आखिर वायर गेज क्या होता है। फ्रेंड्स, आप जो इमेज में देख रहे हैं ये टूल जो है ये वायर गेज है। आप देख सकते हैं ये स्टील की एक मेटल डिस्क होती है, बहुत ही पतली सी है ना, और उसमें काफ़ी सारे ग्रूव्स कटे हुए हैं। हर ग्रूव के ऊपर में एक नंबर लिखा हुआ है। तो देखिए, जो सबसे ज़्यादा चौड़ा ग्रूव है यहाँ पर
वो है जीरो, उसके बाद वन।
उसके बाद टू, उससे कम थ्री, उससे कम फोर, उससे कम फाइव, उससे कम सिक्स, और ऐसे ही करके, यानी कि जैसे ही नंबर बढ़ते जा रहा है ग्रूव का थिकनेस जो है वो कम होते जा रहा है। और ये नंबर इंडिकेट करता है गेज को, है ना। जैसे कि ये क्या है आपका वायर गेज है, तो नाम से क्या क्लियर है, वायर गेज। वायर के थिकनेस को, वायर के डायमीटर को, थिकनेस को नहीं, वायर के डायमीटर को मेज़र करने के लिए इस टूल का इस्तेमाल किया जाता है, जिसे कि वायर गेज कहा जाता है।
जीरो गेज जो होता है वो सबसे ज़्यादा थिकनेस का होता है।
जबकि जो 36 गेज, यानी इसमें सबसे लास्ट जो रहता है वो 36 गेज रहता है। यहाँ पर है, आप इमेज में देख सकते हैं, वन गेज के पास में ही है। यहाँ पर साइड में देखिए ये 36 गेज है, फोर और फाइव गेज के बीच में है ना, ये छोटा सा जो है 36 गेज, यानी कि बहुत ही पतला होता है, बहुत ही फाइन होता है। आगे वीडियो के एंड पर मैं आपको एक टेबल दिखाऊंगा जिसमें एक गेज कितना एम mm होता है, दो गेज कितना एम mm होता है और 36 गेज यानी कि कितना एम mm होता है, वो सब उसमें मेंशन रहेगा। तो वायर गेज को ही आपका मेटल शीट गेज भी कहा जाता है, क्योंकि किसी भी मेटल शीट की जो थिकनेस है उसको भी इसी टूल की मदद से मेज़र किया जाता है। और मोस्टली जितने भी आपकी मार्केट में आपको जो शीट मिलती हैं, पतली शीट मेटल की होती हैं, वो शीट गेज के हिसाब में आती हैं। पाँच गेज की, दस गेज की, पच्चीस गेज की, है ना। हम बोलते हैं कि ये हमारे कितने गेज की शीट है, तो ये हो गई हमारी चार गेज की शीट है। तो वो शीट क्या बताती है, थिकनेस को बताती है। और गेज यानी कि स्टैंडर्डाइज है, मैं आपको आगे टेबल दिखा रहा हूँ, इस टेबल के अकॉर्डिंगली हर एक गेज का जो एम mm जो है वो साइज जो है वो आपको पता चल जाएगा। इसके थ्रू मेजरमेंट का प्रोसीजर ये है, अगर आप एक वायर का डायमीटर मेज़र कर रहे हैं तो उस वायर को आपको उस ग्रूव में फिट करके देखना है ना। जिस भी ग्रूव में एकदम सही सही बराबर फिट हो जाती है, ना ही बहुत ज़्यादा टाइट होती है ना ही लूज़ होती है, एग्जैक्ट उस शेप में उस ग्रूव में जा कर के वो फिक्स हो जा रही है वायर, तो वो उतने गेज का ही आपका वायर है, है ना। तो उससे आपका वायर का जो है डायमीटर निकल गया। इसी तरीके से अगर आप सीट को मेज़र कर रहे हैं तो सीट को, सीट जिस भी ग्रूव में फिक्स होगी प्रॉपरली वो उसका साइज हो जाएगा। यानी कि अगर मान लीजिए सात नंबर ग्रूव में फिक्स हो रही है तो आपका जो शीट है वो सात गेज का है, है ना। अगर वायर आपका जो है वो चार गेज वाले ग्रूव में बैठ जा रहा है तो आपका वायर जो है वो कितने का है, चार गेज का वायर है। अगर शीट होगा तो चार गेज का शीट होगा।
तो फ्रेंड्स अब जान लेते हैं, देखिए ये टेबल है, यहाँ से आपको पता चल जाएगा कि एक गेज जो है वो कितने एम mm के बराबर होता है। देखिए ये जीरो गेज है, जीरो गेज सामने में देखिए पहले इंच में दिया हुआ है, फिर उसके बाद मैट्रिक यानी एम mm में दिया हुआ है। तो जीरो गेज कितना हो रहा है, एट पॉइंट टू एम एम हो रहा है, और इंच में बात करें तो point three two four inch हो रहा है ना। वैसे ही वन गेज अगर हम बात करते हैं तो वन गेज हो रहा है zero point three zero zero inch, है ना, जबकि एम एम में हो रहा है सेवन पॉइंट सिक्स एम एम। तो इसी तरीके से यानी एक गेज जो है वो कितना है, सेवन पॉइंट सिक्स एम एम का है, जबकि यहाँ पर थर्टी सिक्स गेज जो है, छत्तीस गेज वो हो रहा है zero point one nine M M, इतना कम होता है, है ना। तो यहाँ पर से इस टेबल से आप गेज की वैल्यू जो है वो निकाल सकते हैं, आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या फिर आप इसको डायरेक्ट नेट में डाउनलोड सर्च भी कर सकते हैं, सर्च करके डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आई होगी। अगर एक परसेंट भी ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फिर से मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।